हाई फ्रेंग्स वेलकम तो मैं संस्का ग्यान मैं प्रेमा अबिस आज आपके लिए लेकर आए बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक जो कि हमारे आने वाले बोर्ड इग्जम के लिए काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि जो आज का हम कोशन बताने वाले हैं उसका जो के टॉपिक समा आते रहता है तो इसलिए आज हम बात करेंगे डिविजन अल्गॉरिफ्म की डिविजन अल्गॉरिफ्म का एक फॉर्मूला होता है डिवादेंट इक कोश्टू डिवीजर इंटू प्लस रिमेंडर जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास यहां पर इंटू आपका आता है कोश्टू प्लस रिमेंडर तो फ्रेंट्स यह हमारा होता है डिविजन अल्गॉरिफ्म का फॉर्मॉला जिसके अकॉर्डिंग हम इसके कोश्टू को सॉल्व करते हैं जहां पर हमें फाइंड करना है जी एक्स यानिविजर हमें ने फाइंड करना है तो देखिए आए हम इसको हम किस तरीके से सॉल्व करते हैं डिवाइडेंट की जगा आप रख सकते हैं पी एक्स की वैल्यू क्या है उसकी वैल्यू चलिए देखिए इसको पहले हम देखते हैं इस तरीके से यह क्या हो गया आपका पी एक्स इस इकल हो गया division algorithm का formula तो आप देखिए हम इसको रेस कर देते हैं इसको आपके लिए इवाफ ऐसे लिखते हैं इसके जगर नहीं पाई किसलिए हम अब देखिए क्यू एक्स प्लस आर एक्स जासा कि आपको हमने पहले लिखके बताया अब इस तरीके से जो इसकी सॉट फॉर्म होती हो आपको बता रहे तो पी एक्स की जगर देखिए वैली कुतनी है एक्स क्यूब माइनस थ्री एक्स स् तो डिवीजर हमने क्या करना है फाइन करना है इन्टो क्यू एक्स की वैल्यू कितनी है हमारी क्यू एक्स की वैल्यू हमारी है एक्स माइनस टू एंड आर एक्स की वैल्यू हमारी है प्लस माइनस का 2 एक्स प्लस 4 अगर आप इसको सॉल्व करते तो देखिए क्या आएगा x cube minus 3x square plus x plus 2 अब देखिए ये plus का है तो इदर आगे minus हो जाएगा तो क्या हो जाएगा plus इदर आगे minus हो जाएगा और ये पूरा function इदर आएगा तो जब open होगा तो आएगा 2x minus 4 equals to gx into x minus 2 अब देखिए क्या बनता हमारा function x cube वाला यहां पर कोई भी नहीं है तो सिर्फ x cube वैसी रहेगा minus का 3x square और plus 3x square वाला भी कोई नहीं है तो 3x के ऐसी के हम इसको लिख देंगे अब आता है plus x plus 2x तो plus का आगे हमारे पास 3x और देखिए without x हमारे पास 2 and minus 4 तो आगे हमारा क्या minus 2 equals to gx into x minus 2 हमारा function बन गया अब देखिए यहां से जो function change होगा वो इस तरी के से होगा x cube minus 3x square plus 3x minus 2 upon जो x minus 2 है वो इसके अपास बाए जाएगा equals to हमारा बज़ गया gx जो की हमने क्या करना है find करना है अब आप देख सकते हैं यह एक division के form में बन गया है तो अब हम इसको long division method से solve करेंगे long division method से divide करने के लिए इसको क्या करेंगे x upon 2 से divide करेंगे पुरे function को x cube plus 3x square plus 3x minus 2 इस तरी के से जब हम इसको solve करते हैं तो सबसे पहले हम first term की power देखते हैं system की power 3 और हमारे पास यहां पर जो हमारा x minus 2 x की power 1 तो देखिए सबसे पहले हमें कैचे यहां पर x square जाएगी क्योंकि जब power और power आपस में sorry जब दो function आपस में multiply होते हैं जो integer आपस में multiply होते हैं तो उनकी powers का होते हैं जूड़ जाती हैं तो x square into x की हो जाएगा x power 3 और minus का 2 x square अब हम क्या करते हैं long division method चीज़ हम solve करते हैं तो जो sign होते हो और change हो जाते हैं जैसे यहां पर plus था तो इसको minus कर दिया यह minus है तो इसको plus कर दिया देखिए यह cancel out हो गए अब 3 मैसे आप देखिए तो आज गया आपका answer minus का x square plus 3x minus 2 इस तरी किसे हो जाएगा अब हमें क्या चीए minus का x square चीए तो यहां पर x है तो हम क्या करेंगे minus x से multiply करेंगे तो minus x into x क्या जाएगा x square बटकिसका minus का और यहां पर क्या जाएगा minus 2 minus x तो plus का 2x अब फिर यहां पर भी sign change होंगे तो यह plus का हो जाएगा यह negative का हो जाएगा इसका cancel out हो जाएगा और 3 मैसे 2 जाएगा तो क्या बजगे आपका x minus 2 आ गया अब देखिए x minus 2 हमारा जो x minus 2 से हम इसको divide कर रहें जो की हमारी किसकी value है qx की जो हमारा question है तो देखिए x minus 2 sorry question table जो हमारा क्या है देखिए x minus 2 अब हम क्या गए plus 1 से अगर हम इसको multiply करते है तो x minus 2 equals to answer आ गया जो हमारा remainder है वो कितना आ गया 0 आ गया तो जो हमारा question निकला है वो कितना निकला है gx की जो value है हमारी divisor की जो हमारा divisor हो कितना है x square minus x plus 1 यह है हमारा answer तो friends divisor algorithm में हम question को किस सरी किसे solve करते हैं जब हमें क्या दिये रहते हैं जब हमें dividant दिये रहते हैं और 7 में हमें यहाँ पे दिया है question और 7 हमें दिया हुआ है इसका remainder और हमें निकालना उसका divisor तो divisor निकालने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले उससे जब division algorithm का फॉर्मुला लिखेंगे उसके बाद जहां जहां पर जिसकी values है चाहे वो divisor की हो चाहे वो dividend की हो चाहे वो remainder की हो या फिर हो quotient हो अगर हमें given है तो वहां पर हम क्या करेंगे उनकी values बुट कर देंगे उसके बाद जो हमें find करना उसके according हम उस formula को इसके बाद जो हमें find करना है इस तरके से formula में लाने के बाद जैसे कि हमें या बें divisor find करना था GX तो हमने उसको इस तरके से रखा उसके बाद जब आया एक division के फॉर्म में बन गया तो हमने उसको long division method से solve किया जिसके according हम क्या करते हैं first term से start करते है solution करना और उनकी powers को देखते हैं और sign को देखते हैं उसके according हम उसको solve करते हैं तो इस तरीके से आप division algorithm के questions को solve कर सकते हैं तो इस तरीके की और भी वीडियो देखने के लिए हमाई चैनल के सब बने रहे हैं और अगर आपने अभी तक हमाई चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब परें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत दो देखने को बैसे ऌत देखने के दो परें को अपित्त है जा लिए को दो लिए और वीडियो दोला कर वाईविन डिवेड ए को दो जयए वादिन